तो चलिए करते हैं अपना टमैटो फेशल स्टार्ड फर्सली आप देख सकते हैं मेरा फेस काफी जादा टैनिंग हो चुकी है और गाइस सारी ये थोड़ी वाइटीस जादा आ रही है और देख सकते हैं आप ब्लैक ब्लैक स्पोर्ट्स हो गया है तो हम सबसे पहले करेंगे तो मैंने ये टमैटो प्यूरी बना लिए आपको अगर अकेला फेशल करना है तो आप वन एन अहाफ टमैटो लेके उसकी प्यूरी आप बना लीजिए और एक हाफ टमैटो जो है वो आपको ऐसे चाहिए होगा ये आपको स्कुर्बिंग के टाइम चाहिए होगा अब भी दो फिलाल इसकी जरूरत ने है तो एक आप ये फिर्सली हम करते हैं स्टार्ट अपनी क्लींजिंग जो हमारा फर्स टेप है वो है क्लींजिंग तो गाईस के लिए आपको एक खाली बाउल लेना है जिसमें आपको ये प्यूरी जो है हमारी इसका दो स्पून चाहिए आप तो एक स्पून भी ले सकते हो उसके पाद चाहिए आपको यह रॉव मिल्क यह भी आपको एक स्पून या देट स्पून ही लेना है काई देखिए इसे और यसमें आप थोड़ा साघनी डाले लिए जिससे हानी आप सबको जैसे हमारी स्किन को हैल्दी मिनाने में काफी जाए अदेट हैं तो इसलिए अप यह आप यह पीडिव आप यह हम्यां यहाँज़ी आपड़ी काफी हो जाए आप यह रिखी हम्याँ क एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है हनी जो है वो काफी मुश्किल से इसमें मिक्स होता है उसको इसलिए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना ताकि वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का जो आपका पेस्ट है वो बनके रेडी हो रहा है इसको थोड़ा सा टाइम दीजिए ताकि अच्छी तरीके से मिक्स होता है और आपको जब यह बन जाएगा कुछ इस तरीके का दिखेगा गाइस अभी सॉरी मैं दिखाने पारी हूं यह बाहर निकल जाएगा तो आपको इसको क्या करना है सबसे पहले पना फेस्ट वाश करना है नहीं आपको ऐसे निकाल के दिखा देते हूं चमल से इसके कंचेन नाच से कुछ इस तरीके की है है जो टोमैlli हुता है वह वह आप सब को पता ह maar मतल है कि उसमें व्रइटनिंग एजेंट्स होता है जो कि हमारी skin को हमारी skin की जो tanning होती है यह ब्लैक स्पोट होते हैं जो pimples होते हैं उनको हटाने में हमारी help करता है तो इसलिए guys यह हमारा paste हो गया ready सबसे पहले अपना face अच्छी तरह वाश कर लीजी तांकि जो dust होगी वो निकल रहे तो पहले हम करते हैंगे start cleansing से तो guys आपको थोड़ा थोड़ा लेना है और इस तरीके से लगाना है मुझे guys काफी डाइम हो गया था मतलब की कुछ ऐसे clean up बगारा लिये हुए तो मुझे लगा यह काफी अच्छा और effective होता है तो इसलिए मैंने आपको इस तरीके से लेके ना उसके बाद इसको हलके हाथों से या करने है मसाय देनी है आपको इसी तरीके से इस टेमेटर फेशल से आपको कोई 5-10 मिन मसाज देनी है ताकि आपके फेस पर जितनी भी गंदगी है वो clear हो जाए तो आपको मसाज जो देनी है वो आपको मैं बता देती हूं किस तरीके से देनी है फर्स टैप आपका ऐसे ऐसे होना चाहिए जो कि आपकी अंडर आइस की जो जितनी भी डार्क सरकल्स को भी ये रिमूव करने में काफी जादा तो आप मेरे स्कैन को काफी ज़ादा बलाक स्कार। चिन हो जुकी थीMichael में आपको जाएटार टे इन उसकी स्की तक हिए तो आपको ये मेरे विसम्न को काफी जादा काफी आएटम depression कने वर्यूंत वह जूआ कश्तिक्या तरफ नहीं करना है क्योंकि उससे हमारी स्किन जो है वह लूज हो जाती है और नीचे की तरफ लटक जाती है तो आपको कोशिश करने हैं जब भी आ फेस का कोई भी क्लीन अप या कुछ भी लो तो आपको ऊपर की तरफ ऐसे रोटेट करना है फिंगर्स को और इस जब आप ऐ स्किन होती है और नोज की पास आपको कुछ इस तरीके से करना और यह जगावे क्योंकि आप सब जानते हैं इस जगा पे ज्यादा यसे ड्राइनेस के वारी हो जाती है जिनकी आप यहां पर बड़ा कठा हो जाता है उसकी वज़ज़े से डस्ट होने के का रहें ब्लैक और यहां पर ड्राइनेस जादा हो जाती है इसलिए हमें इसको अच्छी तरह से यहां से क्लीन करना है ओके गाइस और फोर हैट पर हमें फिंगर्स जो हमारी टोज होते हैं इससे हमें इस तरीके से रोटेट करना और कोशिश कीजिए अपने आई लिट्स पर भी अच्छी क्लीन करने के लिए अपना जिट्स जो भी आप फेशल करोगे अपने यह टोज के साथ ही करो क्यूंकि यह हमारे काफी हैफुल और बहुत एजीली स्मूथ्ली हमारे फेश को क्लीन अप करते हैं तो इसी तरीके से आप कर दस्मिंट मसाज कीजिए उसके बाद आप इसको वाश कर लीजिए आप लोग चाहें तो मैंने वाटर वैसे यूज किया है वाइपस में आप नर्मल वाइब वाटर से भी यूज करते से भी फेस वाश याँ सोप यूज नहीं करिएगा फेशल के दौरान जिस्ट क्लीन करना है आपने मतल की ऊपर ऊपर जो मैटीरियल होगा उसे आपने क्लीन अप करके निकालना है जिस्ट क्लीन अप से ही आप देख सकते हो ना फेस ऐसे अच्छा लग रहा है ग्लो कर रहा है देख सकते हो आप गईज अच्छी दिखिए ऐसा नहीं सोचे कि मैं पता नहीं चाहा लगा रही हूं मैंने पानी ही लिया है और उसमें से वाइप को डिप करके वेट करके यूज कर रहे है कि अच्छी देख सकते हैं मैंने पना फेस जो है वो क्लीन कर लिया है तो अभी हम सेकिंड हमारा जो है आप देख सकते हैं कि अच्छी से ही मेरे पेस पे काफी अच्छा मुझे हर्दी सा फेस स्किन लग रही है और जाइस मुझे कुछ ब्राइटनेस अलग सा आ रहा देख सकते हैं कि अच्छा लग रहा है तो इसी तरीके से हमारा क्लींजिंग जो है वो खर्तम हो चुका है नेक्स्ट हमने शूरू करना है अपने फेस पे स्कर्ब जो हमारे फेश का सेकिंड स्टेप होता है वह स्कर्ब तो इसमें डालें हम यह है शुगर जो कि मैंने पीसी नहीं है तो इसमें डालें हम हाफ चमच शुगर जो कि मैंने थोड़ा दरदरा पीस के काफ रखा हुआ अपने लिए तांकि जब भी मैंने कोई फेशर्स बगरा यहां कुछ भी रेमेडी बनाती हूं तो इसमें मैं यूज कर ले तो यह मैंने खुद घर पे ही ग्राइंड करके बनाया हुआ आप देख सकते हुआ है ऐसा दरदरा पीसना है इसके कारण आपके फेस की जो है सकब अच्छी तरह जो भी गंदगी आपके फेस के दो निकल जाएगी इसको भी आपने एक चमच ही लेना है गाइस कर्ड मिलाना एक चमच कर्ड दहीं और इस अपने फेस को थोड़ा सा ओर अच्छा हेल्दी लुक देने के लिए आप थोड़ा सा हनी भी डाल सकते हो हाफ स्पून हनी जादा नहीं डालिए सिफ हाफ स्पून क्यूंकि हमने शुगर भी आलेडी इसमें डाली है तो वह काफी जादा चिप चिपा हो जाएगा उसके गाइस तो यह हमारी इसको भी हमने करेंगे तो जो हमारा चावल का आटा है वह भी चावल के जो पार्टिकल्स है वह गल जाएंगे और वह अच्छी तरह फेस को क्लीन नहीं कर पाएंगे इसलिए थोड़ा ही इसको मिक्स करना है दैन हमें इसे अप्लाई करना है फेस पे ताकि हमारा फेस जो है वर्च्छी तरीके से क्लीन अप होच सके आपको ज्यादा इसे टाइटली हैंड से नहीं करना है ज्यादा दबाक के फेशल नहीं करना है जितने जादा स्मूठ हैंड से आप करोगे उतना ज्यादा अच्छा रिजल्ट आपको देखने में आएगा आपको बार बार आपको बोले अपना नेक के एरिया जरूर क्लीन कीजिए गाइस ताकि आपकी जो फेस की टोन है वो एकोल लगे और इवन स्किन टोन ना लगे आपकी ऐसा ना हो आपका फेस अलग और नेक अलग दिखे कि जब आप स्कूप करें तो मेरी बात को दिहान में रखें कि उसको थोड़ा आइस साथ थोड़ा साथ थोड़ा सा दिहान से यूज करें कि वह पार्टिकल सांथ में ना जले जाएं कि थोड़ा हाड होता है दगेगा फिर आपको में ऐसे प्रॉब्लम हो जागी आपको और नोज एडिया को आपने इस तरीके से करना है ताकि आपके जितने भी ब्लैक हैट्स हो वह रिमूब हो जाएं गाइस सच में इसका इतना अच्छा रिजल्ट है ना आप लोग खुद देखोगे अगर अच्छा प्रॉब्लम हो जासे कि मैंने आपको बताया है इसको भी आपने पांच मिनेट तक इसका जो है इसका स्कर्बिंग करनी है फेस पे आप देख सते मेरे हैंड्स पे जो पार्टिकल्स है वो कैसे लगे हों है गाइस बस यही चीजें जो हैं आपके फेस को अच्छी स्टोर में है गाइस मेरी स्कीन भी थोड़ी सी अन्यवन सी है बट गैस मैं जब फेस्ट करने से पहले मैंने आपको दिखाया था यहां से काफी ज़त ऐसे निशान से ब्लैक ब्लैक स्पॉर्स दिखाई दे रहे हैं लेकिन अभी काफी ज़ादा क्लियार लग़ी है स्क्रि मुग में चला गया मिथा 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 लग रहा है इसे आप अपने लिप्स को भी स्कॉप कर सकते हैं आपके लिप्स के ओपर जो ड्राइनस यहां कोई डैट स्किन होगी है कर चाहिए वह भी मुग हो जाएगी और जो एक विषय रही है यह जी स्कॉर्ब यह हमारे हमारे फेज़ए जिड Coin tipping क proteg निकालने में हर्फूल बहुत जादा है तर बहुंत कर तक आपके वह ऊव्मारे हंए ज़ए कालने के लुएक mínimo दृफ खर स्किन हर देखो कर मेरे सकिन हाथों से करिएगा ज्यादा टाइटली हैंट से ना करिएगा कि ही आपकी फेस पे ये शुगर और जो चावल का जो फ्लॉर होता है थोड़ा हाड होता है इसलिए थोड़े स्मूध हां से कहीं आपकी फेस पे रैशिस ना हो जाए उसके लिए बार-बार बोल जूब आपको थोड़ा सा थो हलका सा हाथों को दबा के जादा नियुक्त मेरे करने से तो आप लोगों को पता चल ही रहा होगा कि मैं किस टाइब से कर रहा हूं गाइस देखिए मैं आपको एक चीज और बता हूं जैसे कि मैं आपने देखा था कि जब मैंने से यहां से इतनी सी क्लिप जो है वो डिलीट हो चुकी थी तो सारी उसके लिए तो आपको इसके इस की स्कुर्बिंग के बाद आपको जो मैंने स्टार्टिंग में टोमाटो को पीस पताया था आपको वही लेके उसमे थोड़ी सी शुकर और हल्दी डाल के ना आपको हलके हलके सिरप करना है उसको कम 2-3 मिनिट आपको करना है और उसके बाद आपको क्या करना है और फेस को अच्छी तरह से ठंडे पानी से वाश करना है और मसाज ज़्यादा टाइटली हैंसे निंग निया बिल्कुल लाइट लाइट हाथों से मसाज करना है ताकि एजी ली जो है आपकी सारी डस्ट और र अच्छी ना पड़े क्योंकि जो चावल का और चीनि का जो होता है उस थोड़े हाड होते हैं पार्टिकल्स तो उससे रेशिस पर सकते हैं और बहुत जादा जोर जोर से करोगे तो अधर्वाइस ऐसे कुछ नहीं है कि आप आप आराम आराम से करना है आपको हल्की सी हल्क का उसा प्रेशर रखना जादा प्रेशर नहीं रखना तो आप देखेगा आपका फेस पर कितना अग लोग आएगा वाइस तो आप तो थोड़ा सा राव मिल्क यह मैंने डाली है वी ट्मैटो प्यूरी जो की एक चमच है आप चाहँ दो चमच भी उसकर सकते हो अगर आपने एक से दो बंदों के लिए करना तो इसमें डालेगे हम यह है शुगर जो कि मैंने पीसी नहीं है तो इसमें डाते हैं हाफ चमच शुगर गाइस यह है दिखाई दे रहा है राइस लाओ रहे चावल का आटा जो की मैंने थोड़ा दरदरा पीसके काफ रखा हुआ अपने लिए तांकि जब भी मैंने कोई फेशल बगरा यहां कुछ भी रेमेडी बिनाती हूं तो उसमें म हुआ है आप तेक सकते हुआ है ऐसा दरदना पीछना है इसके कारण आपकी फेस की जो है स्कॉप अच्छी तरह जो भी गंदगी आपके फेस के दो निकल जाएगी इसको भी आपने एक चमच ही लेना है गाइस और इसमें आपने थोड़ा सा जो है वो कर्ड बिलाना एक चमच कर्ड दहीं और इस अपने फेस को थोड़ा सा और अच्छा अच्छा हेल्दी लुक देने के लिए आप थोड़ा सा हन्य भी डा सकते हो हाफ स्पून हन्य जादा नहीं डालिए सिर्फ हाफ स्पून क्यूंकि हमने शुगर भी आल्रेडी इसमें डाली है तो वह काफी जादा चिपचिपा हो जाएगा उसके गाइस तो यह हमारी इसको भी हमने थोड़ा सा पेस्ट बना लेना है इसको जादा स्मूथ नहीं करना है क्योंकि गाइस हमें जो है थोड़ा दर्दरा ही चाहिए जादा करेंगे तो जो हमारा चावल का अटा है वह भी चावल के जो पार्टिकल्स है वह गल जाएंगे और वह अच्छी तरह फेस को क्लीन नह हमें इसे अप्लाई करना है फेस पर काफी ठीक पेस्ट बना रहा है काई आप देख सकते हो कैसे पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं उपर दड़ रहे से और यही ऐसी ही कंस्टेंट्स हमें इसे की चाहिए ताकि हमारा फेस जो है वच्छी तरीके से प्लीन अप होज सकें आपको ज्यादा से टाइटली हैंड से नहीं करना है ज्यादा दबाके फेशल नहीं करना है जितने जादा स्मूर्थ हैंड से आप करोगे उतना ज्यादा अच्छा रिजल्ट आपको देखने में आएगा वाइस कि मैं बार बार आपको बोल भी अपना नेक के एरिया जरूर क्लीन कीजिए गाइस ताकि आपकी जो फेस की टोन है वह इकोल लगे और इवन स्किन टोन ना लगे आपकी ऐसा ना हो आपका फेस अलग और नेक अलग दिखे जब आप स्कुर्प करें तो मेरी बात को दिहान में रखें कि उसको थोड़ा आइस साइट से थोड़ा दूर रखें क्यूंकि गाइस अगर उसके पार्टिकल्स आपके आइस में भी जा सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया है इसको भी आपने पांच मिनट तक स्कर्बिंग करनी है आप देख सकते हैं मेरे हैंड्स पे जो पार्टिकल्स आपके लगे हुए गाइस यही चीज़ें जो हैं वो आपके फेस को अच्छी तरह से क्लीन करेंगी गाइस अच्छली मेरा जो है फोहेड और फोहेड जो है वे से थोड़ा सा ब्लैकी शुन में है जब फेस्टर करने से पहले मने आपको दिखाया था यहां से काफी ज़ड़ा एसे निश्यान से ब्लैक ब्लैक स्पोर्स दिखाई दे रहे थे लेकिन अबी काफी जाधा क्लियर लग मुझ में चला गया मिटा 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 लग रहा है गाइस इससे आप अपने लिप्स को भी स्कॉप कर सकते हैं अपने लिप्स को पर जो ड्राइन्स या कोई ड्राइनस और स्कॉप निकालने में हाप बहुत ज़ादा है और बहुत ज्यादा हलप करता है आपके फेस को अची तरह की से नरिष करने में और देखो के बाद मेरी इसकी जैसे अपने जाएगा जैसेट जो सब्सक्त माणे दो ऑंके फ्लाव से हैंट उसकतİ तर ल्हाके जो जाएगा। जीज पेडै़ के के झाहिए बार बार बॉल्यूम का फोर्क तहाँ तक है नीचिताय इसके थीटाव बार बार बोल रही हूं आपको बिल्कुल यह इसे से करके करियेगा थोड़ा साथ हो हल्का सा हाथ तो कर दबा के जादा नहीं मेरे करने से तो आप लगों को पता चल ही रहा होगा कि मैं किस टाइप से कर रहा हूं देखिए मैं आपको एक चीज़ और बता हूं जैसे कि मैं आपने देखा था कि जब मैंने से यूज़ कि यह काफी पतला था और अभी यह बिल्कुल ही ड्राइ हो चुका है तुक गया है यह कि फिर भी आपको स्कूर्ब जो है इसको फिर भी उसके बाद भी आपको थोड़ा थोड़ी दर करना है क्यूंकि आपको इसकी न अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए पांच रंड़ तक करना है आपको तक करना है आपको तक करना है आपको गाइस की बहुत जादा रिलाक्सिंग सा फेशर है इसे करते वक्त भी फेस पे इतनी रिलाक्स जाएस फील होती है न असे लगता है जैसे पता नी थारेपी होती है ना जैसे थारेपी मिल रही होती है बंदे को गाइस देखिए मेरे फेस पे ग्लो देखिए ग्लो जिनकी यह साइड ब्लाक हुती है तो उनको मैं कहूंगी की वो भी इस जगहां पर थोड़ा सा ज़ादा ही टाइन दे जहां पर आपकी ब्लाक्स है वहां पर थोड़ा ज्यादा टाइम दे ताकि वह थोड़ा ज्यादा अच्छी तरी किसे क्लियर हो जाए ओके गाइस तो आप लोग देख सकते हो मेरी अच्छी तो आप लोग देख सकते हो जाए जाए तो आप लोग देखिए कैसे उत्तर रहा है तो इस टाइम पर आपको अपने फेस को करना है वाश ओके तो खुले पानी से भी अब दो सकते हो नहीं तो आप वाइप स्री यूज कर सकते हो और कोशिश कीजिए कि जब भी आप फेशल वगारा प्रीन अप ले तो अपनी स्किन को हमेशा उपर की तरफ ही इस तरीके से आप करें इससे आपके जो फेशल हेर्स होते हैं गाइस वह भी रिमूफ हो जाते हैं इस टाइम पे जब कि आपके फेस पे जो स्कॉफ है वह ब कुल सुख चुक है आप देख सकते हो यह देखिए है यह चिप चिपा हो गया बहुत जादा ओके अब हम इसको कर लेते हैं वाश मैंने फेश को अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है आप ने भी खुले पानी से ही फेश को वाश करना है ताकि आपका फेश जो है वह लिए अच्छ हाँ आपको सेम एस टमैटो प्यूरी चाहिए तो अब भी जो हमारा अगला है वह पैक तो उसके लिए फिर आपको सेम एस टमैटो प्यूरी चाहिए वह आपको चाहिए दो चमच क्योंकि गाइस मैं मेरे साथ मेरी सिस्टर भी यूज कर दी यूज कर दी इन चीजों को तो उसके लिए भी मैं थोड़ा सा पैक बना रही है इसलिए मुझे वाइस ओवर करना पड़ा इसमें गाइस इस तरीके से आपको लेनी है प्यूरी और थ इस इस नहीं होना चाहिए इसमें आपको डालना है थोड़ा सा कर दे की यल्वे स्टोन लग रही है तो उस वज़े से एक चमच के बीच डालना है मैं दो चमच डाल रही हूं क्योंकि मेरी सिस्टर भी यूज कर रही है तो इसलिए वाइस अपको बता दिया था एक से दो आप लोग एक टेबल स्पून अगर एक बंदे के लिए बनाना तो एक टेबल स्पून ही यूज तो मैंने ये ब्रश की हल्प से अप्लाई कर रही हूं इसको तो बस इसी तरीके से आपको अप्लाई करना अपने पूरे फेस पे ज्यादा आपको बड़ा मोटा-मोटा शान ही बनाना इसको थोड़ी सी लेयर होनी चाहिए मोटी बैद इतनी जाद मोटी नी होनीचाहिए को उसको सुखने में बड़ा टाइम लग जाहिए कि बचसे सी तरी किसे कि नेक के नीचे भी जुरूर अप्लाई करें मैं बार बार आपको बोल रहे हूं इसलिए कि ताकि आपकी बाद में स्किन जो है वह अनीवन्सी ना लगे अजीव ना लगे लिप्स पे भी अप्लाई कर लें ताकि अगर जिसे ब्लैकनेस हो जिनकी लिप्स पे भी ठीक हो जाएगी थोड़ी कि लिए अप्लाई अच्छी तरीके से मैं जादा थीग पेस्ट नहीं बना लगाया है मैं थोड़ा पतला पतला लगाया है अलगा लिए लिए लगा है इसको अभी शूखने लेते हैं जब प्रॉपर्ली शूख जाएगा तो यह द्राइ हो चुका है आप देख सकते हो बिल्कुल राइ हो चुका है तो हम इसे कर लेते हैं तो यह अच्छी तरिके से वाइब से तो ऐसे क्लिये होगा नहीं तो मैं फिर भी कोशिश करती हूं करने की पहले इसको थोड़ा जीला कर लेते हैं फेस को ताकि यह इसली निकल जाए तो आप लोग देख सकते हो मैंने फेस को कर लिया है वाश और मेरा फेस आप देख सकते हो पहले से कितना ज्यादा क्लीन लग रहा है आपको तो बता नहीं बट मुझे इसका रिजल्ट और सम और सम रिजल्ट लगा है यहां से देखिए मेरे फेस पे काफी जादा ऐसे रैशे से ब्लैक सी स्किन लग रही थी गंदी सी लग रही थी और बड़ा से डल सा फेस लग रहा था अब काफी हल्दी स्किन लग रही है शाइन भी देखिए गईस अच्छा फेस लग रहा है ओके गईस तो यह था मेरा आज का टमाटो फेशल और गाइस मेरे इक बात और ध्यान से सुनिए जिन लोगों के फेस पे पिंपल्स है या फिर वह रिशे वाले पिंपल्स होते हैं वह प्लीज इसका स्कुर्ब जो है वह बिल्कुल भी ट्राइना करें उससे आपके फेस पे ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है तो प्लीज वह थोड़ा उनके लिए बोलिए वह थोड़ा इस फेशल से थोड़ा दूर रहे बाकी वह फेशल प्लीजिंग और पैक जो है वह कर सकते हैं ओके गईस आप देख सकते को बिलकर के अग senators को सबैसे जिए एक सम्ार आप फेशल करके मुझे कमेंस सेक्शन में जरूर बताइये जुरूर बताईये कैसा लगा आपको यह फेशल और अगर आपको ऐसी ही कुछ वीडिएओ किसी प्रॉब्रम से डैत slave चाहिए तो मुझे कमेंस सेक्षन में जुरूर बताएं okay तो मिलते हैं next video में okay bye अगर और कोई भी problem हो तो जुरूर बताएं और please guys please please मेरे चैनल को subscribe करें ऐसी new videos देखने के लिए और comment करें like करें और मेरे video को ज्यादा से ज्यादा share करें जिसे कि आपके friends की of help सके guys तो ओकी बाइब